Hello guys, welcome to my channel. गर्मियों की सीजन में कुछ ठंडा ठंडा डेजर्ट खाने को मिल जाए तो बात ही अलग है, बस मज़ा ही आ जाता है। तो चलिए बनाते हैं आज एक ठंडा ठंडा डेजर्ट। ये डेजर्ट बहुत ही कम समय में बड़ी ही आसानी से बन जाता है, आप इसे ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए बनाते हैं। यहाँ लिया है मैंने दो लीटर दूध। आप इसे थोड़ा ज़्यादा बनाकर दो तीन दिन के लिए रख सकते हैं, इसलिए मैंने यहाँ लिया है दो लीटर दूध। इसी दूध में से थोड़ा सा दूध अलग से निकाल के रख लेंगे और जो बाकी का दूध बचा है उसमें एक उबाल आने देते हैं। और जो ठंडे दूध में से थोड़ा सा दूध हमने अलग बचा के रखा था उस दूध में डालेंगे कस्टर्ड पाउडर। यहाँ पर मैंने केसर पिस्ता कस्टर्ड का यूज़ किया है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग जो कस्टर्ड आपको पसंद है उस फ्लेवर का आप कस्टर्ड ले सकते हो। यहाँ पर मैंने पाँच चम्मच कस्टर्ड पाउडर डाला है। अब इसे इसमें अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए, कस्टर्ड को हमने इसमें बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर दिया है और यहाँ पर दूध में भी उबाल आ चुका है। और अब यहाँ पर जो कस्टर्ड का पेस्ट हमने बना के रखा था उसे इसमें डाल देंगे। आप इसे इसमें थोड़ा-थोड़ा करके ही डालें, एकदम से सारा का सारा ना डालें। इस तरह से थोड़ा-थोड़ा डालते जाएं और मिलाते जाएं। अगर आप एकदम से इसमें सारा डाल देंगे तो इसमें गुठलियाँ बन जाएंगी। तो इसी तरह थोड़ा-थोड़ा करते हुए इसमें अच्छे से मिक्स कर दें। ये देखिए, सारा कस्टर्ड डालकर हमने इसमें अच्छे से मिक्स कर दिया है। और अब यहाँ डालेंगे एक चुटकी फूड कलर। ये टोटली ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो डालें, नहीं तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। मेरे पास था तो मैंने इसमें डाल दिया। इसे डालने से इसमें बहुत ही अच्छा कलर आता है। अब इसे भी इसमें अच्छे से मिक्स कर देंगे और अब हम इसे मीडियम फ्लेम पर पंद्रह मिनट के लिए पका लेंगे। और आप इसे बीच में चलाते भी रहें, नहीं तो ये नीचे लग जाएगा। तो ये देखिए, हमने इसे पंद्रह मिनट के लिए पका लिया है। ये अभी ज़्यादा गाढ़ा नहीं है, थोड़ा पतला ही है। आप अपने अकॉर्डिंग अगर ज़्यादा गाढ़ा खाना पसंद करते हैं तो आप इसे पाँच से सात मिनट के लिए और पका सकते हैं। और ध्यान रहे, ज़्यादा गाढ़ा ना करें, क्योंकि ये ठंडा होने के बाद भी ज़्यादा गाढ़ा हो जाता है। तो आप जिस तरह का इसे खाना पसंद करते हैं उस तरह का इसे बना लें। अब इसे ठंडा होने देते हैं। ये देखिए, कस्टर्ड को हमने रूम टेम्परेचर पर ही ठंडा कर लिया है और ठंडा करने के बाद इसका कलर और भी अच्छा आया है।
यहाँ पर लिए हैं मैंने कुछ ड्राई फ्रूट, किशमिश, बादाम, पिस्ता, काजू, इन सबको बारीक बारीक पीसेस में काट लिया है। किशमिश को भी यहाँ पर मैंने बारीक बारीक काट लिया है। अब इन सब ड्राई फ्रूट को custard में डाल देंगे। आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं जो आपको पसंद है। अगर आपके पास ड्राई फ्रूट्स नहीं है तो ना डालें। इन सब ड्राई फ्रूट्स को अब custard में अच्छे से मिक्स कर देंगे। और अब यहाँ डालेंगे कुछ फ्रूट्स। यहाँ पर मैंने सेब, केला, अनार, अंगूर फ्रूट्स लिए हैं। जो आपको फ्रूट्स पसंद हैं आप यहाँ पर डाल सकते हैं। फ्रूट्स को भी मैंने बारीक बारीक पीसेस में काट लिया है। अब इन सब फ्रूट्स को इस custard में डाल देंगे और इस फ्रूट्स को भी इस अच्छे से मिक्स कर देंगे और अब इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। ये देखिए thanda thanda desert बनकर तैयार है, केसर पिस्ता फ्रूट custard। आप इसे थोड़ा ज़्यादा बनाकर भी रख सकते हो। आप इसे बनाकर दो से तीन दिन के लिए खा सकते हो। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। है ना एक सिंपल सा स्वीट सा डेजर्ट। आप इसे बनाएं और ये बच्चे बड़े सभी को पसंद आएगा। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। बाय।